हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ एक सिंपल नाश्ते की रेसिपी शेयर करूंगी, जिसको मैंने बची हुई चपातियों से बनाया है। रात में जो चपाती बच जाती है, आप भी उनको यूज़ करके इसी तरीके से tasty Nasta बना सकते हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, जिससे मैं जो भी नया video अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। देखते हैं रेसिपी को। इसके लिए मैंने ये तीन चार चपाती ली हैं, ये रात की बची हुई चपातियाँ हैं। इस तरीके से मैं कट कर ले रही हूँ। आप चाहें तो इसको हैंड से भी तोड़ सकते हैं। ये देखिए पीसेस में मैंने कट कर लिया है। इसी तरीके से सारी चपाती को तोड़ लेंगे। देखिए चपातियों को मैंने तोड़ लिया है। देखते हैं नेक्स्ट प्रोसेस। इसके लिए मैंने कढ़ाई में ऑयल डाला है, थोड़ा सा मस्टर्ड सीड या सरसों के दाने, जीरा या फिर cumin seed, green chilli, curry leaves, ginger garlic paste saute कर लेंगे इसको। ये चॉप्ड अनियन है, प्याज को भी अच्छे से भून लेंगे। इस तरीके से। थोड़ा सा ये पीनट, मूंगफली, इनको भी रोस्ट करना है। बहुत ज़्यादा देर तक रोस्ट नहीं करेंगे। ये स्पाइसेस में हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा ये गरम मसाला, ये ब्लैक पेपर, मैंने थोड़ा सा धनिया पाउडर भी ऐड किया है। स्पाइसेस को मिक्स कर लेंगे, इस तरीके से भून लेंगे स्पाइसेस को भी। भून चुके हैं मसाले। यहाँ पे मैं ये चॉप्ड टमेटोज़ ऐड कर रही हूँ, इनको भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से स्पाइसेस के साथ। थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करूँगी, इसको भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये वेजीज़ में बीन्स हैं थोड़ी, गाजर, इसको मैंने इस तरीके से चॉप कर लिया है। मटर है थोड़ी सी, ये कैबेज या पत्ता गोभी, थोड़ी सी ये शिमला मिर्च, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वेजिटेबल्स आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कीजिए। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। स्पाइसेस के साथ में अच्छे से मिक्स हो गया है। थोड़ी देर तक भून के और इसको दो मिनट तक ढक के पकाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस दो मिनट के लिए। दो मिनट के बाद में देखिए सब्जियां हाफ कुक हो चुकी हैं।
और इतना ही हमें पकाना है। थोड़ा सा ये बॉयल पटेटो, इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक बार आप इसको ज़रूर बना के देखिए। थोड़ा सा ये मैंने वाटर ऐड किया है। आप अगर ज़्यादा जूसी रखना चाहें तो थोड़ा ज़्यादा सा भी पानी ऐड कर सकते हैं। ये थोड़ा सा टमाटो सॉस था, थोड़ा सा red chilli sauce, soya sauce अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सॉसेस टोटली ऑप्शनल हैं, आप चाहे तो ऐड कीजिए, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। इस तरीके से। और जो हमने रोटियां तोड़ के रखी थी उसको ऐड कर देंगे। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए बहुत जल्दी बन जाता है, बहुत टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। ये इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन है, इसको भी मैंने ऐड किया है। चॉप्ड कोरिएंडर लीव्स अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए ये बन के एकदम तैयार है। गैस के फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। एंड लीजिए आपका सिंपल नाश्ता बनके तैयार है। बहुत जल्दी बन जाता है और आप इसको जो भी रो चपाती बचती हैं उससे बना सकते हैं। आपको चपातियों को वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। I hope आपको video अच्छी लगी होगी। So please do subscribe my channel. Thank.